हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? राधे राधे। दीपावली कब मनाएँगे? 31 अक्टूबर या 1 नवंबर? जाने क्या है लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। इस बार दीपावली 31 अक्टूबर को मनाई जाए या फिर 1 नवंबर को, दीपावली की तारीख को लेकर भ्रम की स्थिति इसलिए बनी हुई है क्योंकि इस वर्ष कार्तिक अमावस्या की तिथि एक दिन के बजाय दो दिन पड़ रही है।
इस वर्ष दीपावली की तारीख को लेकर लोगों के मन में भ्रम की स्थिति बनी हुई है कि आखिरकार दीपावली कब मनाई जाए। लगातार लोगों के मन में संशय बना हुआ है कि इस बार दीपावली 31 अक्टूबर को मनाएँ या फिर 1 नवंबर को। दीपावली की तारीख को लेकर भ्रम की स्थिति इसलिए बनी हुई है क्योंकि इस बार कार्तिक अमावस्या की तिथि एक दिन के बजाय दो दिन पड़ रही है। दीपावली की डेट को लेकर।
आपके मन में चल रही दुविधा को दूर करने के लिए अनुभवी विद्वान ज्योतिषाचार्य और देश भर के प्रमुख ज्योतिष और संस्कृत स्थानों से बात करके आपको जानकारी दे रहे हैं। सनातन धर्म में वैदिक पंचांग के आधार पर तिथियों और व्रत त्योहारों की गणनाएँ की जाती हैं। पंचांग के अनुसार हर वर्ष कार्तिक मास की अमावस्या तिथि पर रोशनी का पर्व दीपावली मनाई जाती है। लेकिन इस बार अमावस्या तिथि दो दिन है, जिनकी वजह से दीपावली की तारीख को लेकर भ्रम की स्थिति बनी हुई है। यानी कार्तिक अमावस्या तिथि इकतीस अक्टूबर को और
एक नवंबर को भी है। हिंदू धर्म में तिथियों का विशेष महत्व होता है और इनमें उदया तिथि का तो और भी महत्व होता है। हिंदू धर्म में व्रत त्यौहार उदया तिथि के आधार पर ही मनाया जाता है।
उदया तिथि से मतलब दिन में सूर्योदय के समय जो तिथि होती है उसको ही महत्व दिया जाता है। इस तरह से कुछ लोग उदया तिथि को महत्व देते हुए दीपावली एक नवंबर को मनाना ज़्यादा अच्छा समझ रहेगा। वहीं कुछ लोग का तर्क है कि दीपावली पर लक्ष्मी पूजा हमेशा प्रदोष काल से लेकर
मध्य रात्रि के बीच में पड़ने वाली कार्तिक अमावस्या के दौरान मनाया जाता है, इसलिए
दीपावली इकतीस अक्टूबर को ही मनाया जाना चाहिए। आइए इन दोनों तर्कों को ज्योतिष और मुहूर्त शास्त्र के नियमों की कसौटी में रख कर देखते हैं।
शास्त्रों में दीपावली पर लक्ष्मी पूजन हमेशा अमावस्या तिथि के रहने पर और प्रदोष काल यानी सूर्यास्त के बाद से लेकर देर रात तक रहने का विधान होता है। यानी अमावस्या तिथि, प्रदोष काल और
निशिता काल के मुहूर्त में दीपावली मनाना शुभ माना गया है। इस कारण से ज्योतिष शास्त्र के ज़्यादातर पंडितों और विद्वानों का मानना है कि जिस दिन कार्तिक महीने की अमावस्या तिथि रहे तो प्रदोष काल से लेकर आधी रात को लक्ष्मी पूजन करना और दीपावली मनाना ज़्यादा शुभ व शास्त्र
सम्मत रहता है। दरअसल ऐसी धार्मिक मान्यता है कि माँ लक्ष्मी का प्रादुर्भाव प्रदोष काल में ही हुआ था, जिसके चलते निषिद्ध काल में माँ लक्ष्मी की पूजा और उनसे जुड़े सभी तरह की साधनाएँ आदि करना विशेष महत्व का होता है। वैदिक पंचांग के अनुसार इस साल अमावस्या तिथि इकतीस अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर बारह मिनट पर शुरू हो जाएगी तो एक नवंबर की शाम तक रहेगी। इस तरह से दीपावली पर सभी तरह की वैदिक स्थितियाँ इकतीस अक्टूबर के दिन लागू होंगी, जबकि एक नवंबर 2024 को अमावस्या तिथि सूर्योदय के दौरान रहेगी, लेकिन समाप्त शाम को छः बजकर सोलह मिनट पर हो जाएगी। वहीं दूसरी ओर कुछ पंचांगों में अमावस्या तिथि की समाप्ति सूर्यास्त से पहले ही बताई जा रही है। व्रत त्योहारों की तारीखों को लेकर ज़्यादातर मामलों में उदया तिथि का विशेष महत्व दिया जाता है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में अन्य चीज़ों और मुहूर्तों को ध्यान में रखते हुए मिलने वाली तिथियों का अधिक महत्व दिया जाता है। इस वजह से जिस रात्रि को प्रदोष काल से लेकर मध्य रात्रि के बीच व्यस्त रहने वाली अमावस्या तिथि को ध्यान में रखते हुए दीपावली का पर्व इकतीस अक्टूबर को ज़्यादातर विद्वान और पंडित मानने की सलाह दे रहे हैं। इस तरह के लक्ष्मी पूजन के साथ दीपावली इकतीस अक्टूबर को मनाएँ। लक्ष्मी पूजा मुहूर्त इकतीस अक्टूबर पंचांग के अनुसार हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की प्रदोष व्यापिनी अमावस्या तिथि पर दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है। इकतीस अक्टूबर को लक्ष्मी गणेश पूजन के लिए पहला शुभ मुहूर्त प्रदोष काल में ही प्राप्त हो रहा है। इकतीस अक्टूबर को प्रदोष काल शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। वही वृषभ लग्न दिल्ली के समय अनुसार शाम छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर रात को आठ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। ऐसे में गृहस्थ लोग इस समय के दौरान लक्ष्मी पूजन करें।
तंत्र मंत्र साधना और तांत्रिक क्रियाओं के लिए निशित काल में पूजा करना ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। इकतीस अक्टूबर को निशित काल में पूजा करने के लिए शुभ मुहूर्त रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर
बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। माँ लक्ष्मी का प्रादुर्भाव दोष काल में हुआ था और इस लगन में माँ लक्ष्मी की पूजा करने से महालक्ष्मी स्थिर रहती हैं। ऐसे में दीपावली पर प्रदोष काल में पड़ने वाले वृषभ लगन में।
ही महालक्ष्मी और भगवान गणेश का पूजन करना अति उत्तम रहेगा। पंचांग के अनुसार इकतीस अक्टूबर को वृषभ लगन शाम को छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर शाम आठ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। साथ ही इस समय प्रदोष काल भी मिल जाएगा। प्रदोष काल वृषभ लगन में चौकड़ियाँ का ध्यान रखते हुए लक्ष्मी पूजन के लिए इकतीस अक्टूबर की शाम को छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर सात बजकर तेरह मिनट के बीच का समय सर्वोत्तम रहेगा। कुल मिलाकर अड़तालीस मिनट का यह मुहूर्त लक्ष्मी पूजन के लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा। तो फ्रेंड, ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें।